फोर्जिंग शॉप का ये सेकंड लेक्चर है। फर्स्ट लेक्चर में हमने फोर्ज के बारे में पढ़ा था, उसके बारे में जो पार्ट हैं, जो टूयर है और इसके बाद कूलिंग टैंक है, कुंचिंग टैंक है, हुड है, चिमनी है, इसके बारे में हमने पिछली क्लास में अच्छे से डिटेल में पढ़ा था। अगर आपने उस क्लास को विजिट नहीं किया, नहीं देखा है, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर आप उस क्लास को देख सकते हैं। तो ये आज हमारा सेकेंड लेक्चर है, आपको अच्छे से इस क्लास के अंत तक आपको देखना है वीडियो को। इसमें हम बहुत कुछ आज कुछ पढ़ने वाले हैं। आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे जो फोर्ज, जो हम लोग फोर्जिंग शॉप में जो टूल यूज करते हैं उन टूल के बारे में पढ़ेंगे और अच्छे से इमेज के माध्यम से समझेंगे हर एक चीज़ को, ठीक है। तो कॉपी पेन लेकर बैठ जाना है, अच्छे से जो चीज़ हम बताएं उसे आपको नोट कर लेना है, जो आपने अभी तक जो भी आपको नया कुछ सीखने को मिले। लेकिन क्लास स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर में जो सब्सक्राइब लिखा हुआ है वीडियो के नीचे उसे ब्लैक कर लीजिए और बेल आइकन ऑन कर लीजिए। इससे क्या होगा, जो भी हम वीडियो अपलोड करेंगे आपके पास बैकग्राउंड में नोटिफिकेशन आ जाएगा। जिस प्रकार से आपके पास व्हाट्सअप का मैसेज आता है, बैकग्राउंड में मैसेज आता है, उसी प्रकार से इसका भी आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा जब हम वीडियो अपलोड किया करेंगे, ठीक है। तो पहले हम जो कल की क्लास में हमने पढ़ाया था उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो रह गए वो आपको हम बताएंगे इस वीडियो में, साथ ही साथ कुछ आपका रिवीजन करें, रिवीजन भी कराएंगे। तो कल जो हमारी पिछली क्लास हुई थी जिसमें हमने पढ़ा था फोर्ज के बारे में, जिसमें कि हुड, चिमनी के बारे में हमने आपको समझा दिया था। तो फोर्ज क्या है? फोर्ज एक प्रकार की फर्नेस है जो हमने बताया था, जिसमें जॉब को रखकर गर्म किया जाता है। तो फोर्ज या फर्नेस हमारी टू टाइप की होती है। एक हमारी स्टेशनरी फोर्ज होती है, पोर्टेबल फोर्ज होती है। इनका मतलब क्या होता है, ठीक है, इनका मतलब क्या होता है, इनका मतलब ये होता है कि अगर देखिए फोर्जिंग कितने प्रकार से की जाती है, अगर ये पूछे तो फोर्जिंग हमारी थ्री टाइप की की जाती है। कौन कौन सी? एक हमारी हैंड फोर्जिंग, मशीन फोर्जिंग और ड्राफ्ट फोर्जिंग, जिसके बारे में डिटेल में हमने कल की क्लास में बताया था। लेकिन आज इसमें हम क्या बता रहे हैं, फोर्ज जो होते हैं हमारी टू टाइप की होती है, स्टेशनरी फोर्ज और पोर्टेबल फोर्ज। स्टेशनरी फोर्ज में क्या होता है, ये जो फोर्ज आप देख पा रहे हैं इमेज में, ये हमारी स्टेशनरी फोर्ज है। जिस फोर्ज को हम एक ही जगह स्थिर कर देते हैं, मतलब कि बना देते हैं, उसको हम कहीं ले नहीं जा, जा ले नहीं जा सकते, उसे हम स्टेशनरी फोर्ज कहते हैं। पोर्टेबल फोर्ज वो फोर्ज होती हैं जिन्हें हम एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। स्टेशनरी फोर्ज वो है जो हमने कल के वीडियो में आपको बताया था कि यह फोर्ज केवल एक स्थान पर फिक्स रहती है। इसे आग की ईंटों, मतलब कि अग्निसह ईंटों व मिट्टी से बनाया जाता है। इसके ऊपर हुड बना होता है, ये हमारा हुड है जिसमें हमारा सारा धुआं इस पे इकट्ठा होता है। इसके ऊपर चिमनी होती है जहाँ पर धुआं जो है चिमनी के माध्यम से यहाँ से बाहर निकलता है। हर एक चीज़ को ध्यान से सुनना सुनना है, क्योंकि यहीं से हम आपसे लास्ट में कुछ दस क्वेश्चन पूछेंगे जो आपको कमेंट करके बताना होगा कि हमारे कितने क्वेश्चन सही हुए, गलत हुए, ताकि हम समझ जाएं कि आप कितना लेक्चर को ध्यान से सुने हैं और कितना आपने समझा है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे चिमनी के द्वारा जो धुआं बाहर निकलता है ठीक है, चिमनी के द्वारा यहाँ से धुआं निकलता है बाहर। इस फोर्ज में हवा को एक ब्लोअर की सहायता से नोजल के पास भेजा जाता है। जैसा कि पिछ हमने कल की क्लास में बताया था, एक हमारा ब्लोअर होता है जो काफ़ी तेज़ी से हवा को प्रेशर से निकालता है ब्लोअर के माध्यम से, जो हमारे टू टाइप के होते हैं, हैंड ब्लोअर और इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक ब्लोअर। ठीक है, अब वहाँ से जब हवा निकलती है, प्रेशर से हवा निकलती है, वो हवा किस में जाती है? हमारी क्वेंचिंग टैंक में, वाटर टैंक में, सॉरी। ठीक है, ये वाटर टैंक होता है, इसमें हमारा पानी भरा होता है। इस वाटर टैंक में एक हमारा पाइप होता है, एयर पाइप होता है, जो हमारा यहाँ पे टूयर के साथ जुड़ा होता है। तो जब हमारे ब्लोअर से हवा जाएगी वाटर टैंक में, वाटर टैंक से होते हुए हमारी टूयर में जाती है। तो ये हमने समझाया था कि वाटर टैंक यहाँ पर क्यों यूज करते, इसलिए यूज करते ताकि टूयर जो है हमारा वो ठंडा रहे, हमारा वो पिघले नहीं, इस वजह से उसको ठंडा रखने के लिए यहाँ पर वाटर टैंक यूज किया जाता है। तो इसी यहाँ पे आगे हम पढ़ेंगे भी। तो यहाँ पे इस फोर्ज में हवा को एक ब्लोअर की सहायता से नोजल के द्वारा पास किया जाता है। हवा को कंट्रोल करने के लिए एक वाल्व लगा होता है, जिसका हमने दूसरा नाम बताया था रेगुलेटिंग वाल्व। ठीक है, तो हवा को अगर कम या ज़्यादा करना है तो हम वहाँ पे रेगुलेटिंग वाल्व का यूज करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे थोड़ा सा हम पॉइंट के बारे में जानेंगे। पोर्टेबल फोर्ज, इसको हैंड फोर्ज कहते हैं, यह प्रायः माइल्ड स्टील की प्लेट से बनाई जाती है। ठीक है, इसकी बनावट में चार टांग वाला स्टैंड होता है जिस पर चाक चौकोर या गोल आकार का सीट का बॉक्स होता है। तो ये समझ लीजिए पोर्टेबल फोर्ज क्या होता है, हमें ये पता होना चाहिए। वो फोर्ज होती है जिसे हम एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं, बस इतना आपको ये समझना है। और ये हमारी कि, किस मटेरियल की बनी होती है, हमारी माइल्ड स्टील की प्लेट से बनी होती है। इसकी बनावट में चार टांगे होती है। ठीक है, थोड़ा सा हमें केवल जानना है इन चीज़ों को कि ये होता क्या है बस। ठीक है, फोर्ज के भाग के बारे में जो हमने कल की क्लास में अच्छे से डिटेल में पढ़ा था, और ये क्योंकि ये दूसरी बुक है यहाँ पर, तो जो कुछ अलग अलग बुक में अलग अलग कुछ पॉइंट मिल जाते हैं वो हम आपको यहाँ पर पॉइंट बताएंगे। पिछली क्लास की तरह हम आपको डिटेल में नहीं पढ़ाएंगे जिससे कि आपका समय का लॉस ना हो। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे नोजल के बारे में इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में पूछा जाता है, नोजल का दूसरा नाम क्या है, टू ईयर्स टू ईयर्स नाम है। ठीक है, नोजल या टू ईयर्स के द्वारा बहुत तेज गति से हवा भट्टी में ईंधन को जलाने के लिए भेजी जाती है। तो पॉइंट ये चीज़ को याद रखना है कि टू ईयर्स का काम क्या होता है, बहुत तेज हवा को ईंधन को जलाने के लिए प्रयोग करते हैं। ठीक है, इस नोजल को उच्च ताप के कारण, देखिए ये जो पॉइंट हमने कल आपको समझा था, इस नोजल को उच्च ताप के कारण गलने गलने से बचाने के लिए, क्योंकि जहाँ पर हमारा फोर्ज होता है, जैसे हमने कल की क्लास में बताया था, यहाँ पर आपका ईंधन होता है, यहाँ पर जलता है, यहीं पर हमारा जो जॉब है वो इसको भी यहीं पर रखते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, हर्थ बोलते हैं। तो ईंधन फोर्ज के किस भाग में जलाया जाता है, हर्थ या बॉडी में जलाया जाता है, वहीं पर हमारा जॉब रखा जाता है जिसको गर्म करना, वहीं पर हमारा टूल्स टूयर होता है। तो अगर यहाँ पर हम आ, अगर हमारा जो टूयर है अगर ये भी गर्म हो जाएगा तो फिर ये पिघल जाएगा और इससे फिर जो हवा निकले वो बंद हो जाएगा। तो इसको ठंडा रखना, ये ये, ये गले नहीं, ये पिघले नहीं, इस वजह से यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसके लिए हम कूलिंग टैंक का प्रयोग करते हैं। जो चीज़ उन्होंने बताया है कि नोजल के उच्च तम उच्च टेम्परेचर के कारण गलने से बचाने के लिए इसे फायर क्ले से भी ढका जाता है, बिल्कुल है। तो क्वेश्चन आ जाएगा कि टूयर को हम किसके माध्यम से ढकते हैं, फायर क्ले से ढकते हैं ताकि वो हाई टेम्परेचर के कारण वो पिघले नहीं। तथा एक और साथ ही में हम यूज करते हैं क्या कि ठंडा रखने के लिए हम पानी की टंकी के साथ इसे जोड़ देते हैं। तो ये हमने पिछली क्लास में क्लियर किया था, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन दो तीन क्वेश्चन आपके बन जाते हैं, है ना। तो ये चीज़ यहाँ से ही आपको याद रखना है, यहीं से एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि कूलिंग टैंक का प्रयोग क्यों करते हैं, क्योंकि हमें टू ईयर्स को ठंडा रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे ब्लोअर के बारे में हमने पढ़ाया था, ब्लोअर के बारे में एक नया पॉइंट यहाँ पे निकल गया है कि अगर आपसे एग्जाम में पूछे ब्लोअर की हमारी स्पीड कितनी होती है, हमारी आरपीएम कितनी होती है, ब्लोअर की आरपीएम सामान्यतः हमारी तीन हज़ार चक्कर प्रति मिनट होती है। याद कर लीजिए, ब्लोअर की सामान्यतः हमारी आरपीएम कितनी होती है, तीन हज़ार चक्कर प्रति मिनट, रिवोल्यूशन प्रति, प्रति मिनट, है ना, यहाँ पे, ठीक है। तो ब्लोअर का इंपॉर्टेंट यह था। जो बा, बाकी हमने एयर वाल, चिमनी हुड के बारे में सब कुछ क्लियर कर दिया। यहाँ पे जो सॉल सॉल सॉवेल है, रैक एंड पोकर है और स्प्रिंकलर है, ये हम नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे इसके बारे में फिगर के माध्यम से। आज की क्लास में जो हम लोग पढ़ेंगे, जैसे हमने बताया था आपको फोर्जिंग टूल्स के बारे में बताएंगे। ये जो सारे आप टूल देख पा रहे हो, इनकी अच्छे से आ, हर फिगर को अच्छे से समझेंगे, इनको कैसे यूज करते हैं ना, ताकि सारी चीज़ें आपको याद रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। कॉपी पेन लेके आप बैठ जाइए, क्योंकि अभी तक हम केवल रिवीजन कर रहे थे, जो नए पॉइंट मिले थे वो हमने आपको बताया था। तो कोल्ड सेट क्या होता है, ठीक है। तो कोल्ड सेट क्या होता है, जिस प्रकार से हमारी चीजल होती है वही हमारी, जैसे हम फोर्ज, हम जो वर्कशॉप होती है उसमें हम कौन सी सामान्यतः चीजल यूज करते हैं, हम कोल्ड चीजल प्रयोग करते हैं ना। इसी प्रकार से फोर्जिंग शॉप में हमारी कोल्ड सेट होती है और हॉट सेट होती है। मतलब हम फोर्जिंग शॉप में कौन सी चीजल प्रयोग करेंगे, हॉट चीजल प्रयोग करेंगे। तो कोल्ड सेट के बारे में भी दिया है। तो इस प्रकार की छेनी को पकड़ने के लिए तार का हैंडल लगा होता है। यहाँ पे जो ए दिया हुआ है, ए फिगर हम इसको ये, ये मान के चल रहे हैं, क्योंकि ये हमारा जो है, ये हमारा क्या होता है, टॉप फुलर होता है, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, ये हमारा ये टॉप फुलर, इसको हम मान के चलते हैं हमारा क्या है, कोल्ड सेट, कोल्ड चीजल है, और ये हमारी हॉट चीजल है, ठीक है। तो इसकी बॉडी के साथ क्या कार्बन स्टील का, कार्बन कार्बन स्टील की इसकी बॉडी बनी होती है, इसके साथ एक तार लगा होता है, ये जो आप देख पा रहे हो, ठीक है। तथा यह हार्ड और टेम्पर होती है, इसका प्रयोग ठंडी धातु को काटने के लिए, मतलब इसको हमें हार्ड और टेम्पर करने की जरूरत पड़ती है। लेकिन हॉट चीजल जो होती है उसे हार्ड और टेम्पर नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि हॉट चीजल का प्रयोग हम जब गर्म जॉब को काटने के लिए प्रयोग करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, जब जैसे ये चीज़ल है और इसको हमने गर्म जॉब को काट रहे हैं तो ये भी हमारी पॉइंट क्या हो जाता है, ये भी हमारा गर्म हो जाता है और जब हम काम करना बंद कर देते हैं तो ये फिर ठंडा हो जाता है। तो हा, हम हार्ड टेम्पर में ही तो करते हैं ना, मेटल को हमने गर्म किया, टूल को हमने गर्म किया और इसके बाद उसको ठंडा किया। तो लगभग इसी प्रकार से हार्डनिंग टेम्परिंग करते हैं और इसके लिए हम पानी में हम कूलेंट का भी प्रयोग करते हैं। मतलब कि हमें ये समझ लीजिए कि हार्डनिंग टेम्परिंग करने में हमें पहले गर्म करना होता है फिर ठंडा करना होता है, तो ये प्रक्रिया इसमें हो जाती है, इसलिए हमें यहाँ पर लिखा हुआ है। इसी वजह से हम हॉट चीजल का क्या यहाँ पे हार्ड टेम्पर नहीं करते हैं, इसलिए इसे टेम्पर करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि यह गर्म धातुओं को काटा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे पॉइंट याद हो गया। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे हम बात कर लेते हैं जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है फुलर के बारे में। फुलर हमारा क्या होता है, इसको अच्छे से समझना। यह जोड़े में मिलते, जो हमारे फुलर है ये हमारे जोड़े में मिले। तो भाई फुलर कौन से, ये हमारा बॉटम फुलर है, ये हमारा टॉप फुलर है। तो पहले हम फिगर के माध्यम से देख लेते हैं, ठीक है, फिगर के माध्यम से देख लेते हैं, फिर इसके बाद हम लोग चलेंगे अच्छे से समझेंगे। तो ये जो आप फिगर देख पा रहे हैं, ऊपर का आप फिगर देखिएगा, जब आपने बुक की इमेज देखी होगी तो उसमें हाँ जो हमारा जो हमारा फिगर था वो थोड़ा सा कोनिकल ज़्यादा था। हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं जो हमारा टॉप फुलर था उसमें हमारी कोनिकल, लेकिन हमारा ऐसा नहीं होता। कैसा होता है देखिए, उसका पॉइंट कुछ इस तरह का होता है। तो ये हमारे, जैसा कि हमने स्टार्टिंग में एक पॉइंट बताया था, फुलर हमारे क्या होते हैं, जोड़े में पाए जाते हैं। एक फुलर हमारा ये होता है जिसमें, जिसे हम बोलते हैं बॉटम फुलर बोलते हैं। इसमें हमारी एक सैंक होती है। अगर हम आपको इमेज दिखाएंगे, बुक वाली इमेज, ये देखो यहाँ पर ये क्या है, ये हमारा क्या बॉटम फुलर है और ये ये हमारे क्या है, इसको हम सैंक बोलते हैं। और ये कहाँ पर फिट करते हैं, एनविल की हम हार्ड आई होल में फिट करते हैं। अब एनविल का हार्ड आई होल कहाँ होता है, ये हमारा हार्ड आई होल होता है। तो ये जो हमने सैंक दिखाई इसको हम कहाँ पर फिट करते हैं, इसमें फिट करते हैं। क्लियर हो गया ना। तो हम किसको फिट करते हैं यहाँ पर, हम हम बॉटम फुलर की सैंक को यहाँ पर फिट करते हैं, क्योंकि देखिए उसका भी स्क्वायर होल है और इसका भी इसके यहाँ पे स्क्वायर शेप है। ठीक है, ये हमने समझ लिया। अब बॉटम फुलर है, अब हम एक हमारा टॉप फुलर होता है, टॉप फुलर कौन सा ये है, लेकिन इस तरह का इसका कटिंग एज नहीं होता, किस तरह का होता है ये भी हम आपको क्लियर करना है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी कन्फ्यूजन होता है। तो ये देखिए यहाँ पर आप जो इमेज देख पा रहे हैं इस प्रकार का हमारा कटिंग हो जाए, तो ये हमारा टॉप फुलर है, ये हमारा बॉटम फुलर है, ये हमारी क्या है यहाँ पर देखिए लिखा हुआ एनविल है, तो ये हमारा एनविल है। तो एनविल के हार्ड आई होल में हमने बॉटम फुलर की सैंक को फिट कर दिया है और ऊपर हमारा टॉप फुलर है, बीच में हमारा क्या है, एक सीट है, एक मेटल है, जिससे क्या करना है, हमें नेकिंग करना है, ग्रूविंग करना है, जो भी ऑपरेशन हमें करना है। जैसे कि नेकिंग में क्या होता है, सीट की लंबाई को हमें बढ़ाना है ग्रूव के माध्यम से, है ना। अब इसमें अब ऐसा तो है नहीं कि टॉप फुलर को इसमें हम रख देंगे अपने आप मेटल बढ़ने लगेगा या उसमें ग्रूव बनने लगेगा। तो उसके लिए हम क्या प्रयोग करेंगे, हैमर का प्रयोग करेंगे। हैमर के माध्यम से इसका हम इस पर स्ट्राइक करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे सीट यहाँ पर इसमें फोर्स पड़ेगा तो यहाँ पर मेटल में प्रेशर आएगा और यहाँ पे फिर मेटल बढ़ेगी, है ना। तो इससे ये इस इसके द्वारा हम क्या करते हैं, जिसे हम फुलरिंग भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसके माध्यम से क्या करते हैं, हम ग्रूव बनाते हैं, कोण बनाते हैं, फिनिश करते हैं। मतलब कि यहाँ पे फुलर का क्या क्या हम होते हैं, हम इससे ग्रूव भी बनाते हैं, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो ग्रूव बनाते हैं, जॉब को फिनिश भी करते हैं। मतलब कि अगर कोई हमारी ख़राब प्लेट है उसको सही से शेप देना है तो यहाँ पर हम फुलर के माध्यम से शेप भी सक दे सकते हैं। अगर कोई सीट है, हमें खोखली सीट भी इससे बना सकते हैं। खोखली सीट यानी कि जैसे हमें हॉलो बनाना है, है ना, कोई सीट है उसके अंदर क्या है, हमें हॉलो बनाना है, उस वहाँ पर इसका प्रयोग कर सकते हैं और नैकिंग में भी प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम थ्योरी अगर हम देखेंगे तो ये आपने देख लिया। चलिए दूसरा इमेज आपको दिखा देते हैं। ये है, तो ये जो आप देख पा रहे हैं इसमें हमारी सैंक नीचे है। कौन सी सैंक नीचे है? जे वाली सैंक है, ठीक है। ये सैंक हमारी कहाँ पर है? ये एनविल की एनविल के जो हार्डाई होल है वहाँ पर इसमें फिट है। और ये जो हमारा भाग है, ये हमारा कौन सा भाग है? ये हमारा ये हमारा कौन सा फ्रेंड्स है? ये हमारा बॉटम फुलर है, ठीक है। और इसी के ऊपर हम लोग यूज करते हैं जिसे हम बोलते हैं टॉप फुलर बोलते हैं, जो हमने इमेज के माध्यम से समझाया, ठीक है। हम थ्योरी पे अब आगे चलते हैं, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इसको आगे हम पढ़ लेते हैं। फुलर जो होता है ये जोड़े मिलते हैं, इनमें एक हमारा टॉप फुलर होता है जिसके बारे में अभी हमने समझा, तथा दूसरे को बॉटम फुलर कहते हैं। इनका प्रयोग ग्रूव या फिनिश करने, जॉब को खोखला करने तथा नेकिंग द्वारा लंबाई बढ़ाने के लिए करते हैं। नेकिंग हमने क्या बताया, जिस मतलब कि सीट की लंबाई बढ़ाना ग्रूव के माध्यम से, एक मतलब जैसे हमारी सीट है तो उसमें क्या होता है, देखिए अभी हम आपको समझाते हैं। तो यहाँ पर हमने मार्कर को ऐड कर लिया, अब समझाते हैं कि नेकिंग क्या है। देखिए ये हमारी कोई सीट है, ठीक है, ये हमारी क्या है, स्क्वायर सीट है। इसको हम यहाँ पे यहाँ पे ये हमारी क्या है, स्क्वायर सीट है, ठीक है। और इसको हमने यहाँ पर कहाँ रखा है, हमने एनविल के हार्ड एनविल के हमने बॉटम जो फुलर है उसके ऊपर हमने इसको रख दिया है। और जो हमने टॉप सेज है, जो हमने फिगर आपको दिखाया था टॉप से, सॉरी जो हमारा टॉप फुलर था, ठीक है, टॉप फुलर को हमने इसके ऊपर रखेंगे जैसा कि हमने फिगर दिखाया था, और उस पर हम हैमरिंग करेंगे। तो ग्रूव के माध्यम से जब इसमें हम ग्रूव बनेगा हमारी तो सीट सीट की लंबाई भी बढ़ेगी। तो कुल मिला के जब भी किसी भी सीट में हमारा ग्रूव बने ग्रूव बनेगा, उसमें हम ग्रूव बनाएंगे तो सीट की लंबाई भी बढ़ेगी, तो उसी को हम नेकिंग बोलते हैं, ठीक है। आगे नेकिंग के बारे में डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। अभी हमारा आ, कई सारे ऑपरेशन आएंगे, वहाँ पर हम क्लियर करेंगे, ठीक है। चलिए आगे हम बढ़ आगे हम हम लोग पढ़ते हैं, इसको हम पहले क्लियर कर लेते हैं। आगे हम ये पढ़ते हैं कि इसके द्वारा नेकिंग द्वारा लंबाई बढ़ाने के लिए प्रयोग करते हैं। टॉप फुलर ए जो हमारा फिगर था, ठीक है, को टॉप फुलर में क्या हमारा हैंडल लगा होता है, तब जबकि बॉटम फुलर की सैंक को एनविल के हार्डाई होल में फिट करते हैं, जिसे हमने हार्डाई होल भी आपको दिखाया था। एनविल में हमारा कहाँ पर होता है, जिसे हम स्क्वायर होल भी बोलते हैं। और हम बॉटम फुलर की सैंक को, ये हमें समझना है। तो बॉटम फुलर की सैंक कौन सी है, तो ये हमारी बॉटम फुलर की सैंक है, जिसे हम एनविल के हार्डाई होल में फिट करते हैं। इसके साथ टॉप फुलर का प्रयोग भी करते हैं। टॉप फुलर कौन सा, ये हमारा टॉप फुलर, इसके साथ हम प्रयोग करते हैं। तो क्लियर हो गया ना फुलर के बारे में, फुलर का यूज कैसे करते हैं, सारा कुछ हमने यहाँ पर क्लियर कर दिया। देखिए अगर ना समझाना होता तो यहाँ पर एक मिनट में फुलर के बारे में क्लियर हो जाता, मतलब कि फिर हो सकता है कुछ बच्चों के यहाँ पे क्लियर हो जाता, कुछ का ना होता है, लेकिन यहाँ पे सबको लेके चलना, तो क्लास लंबी ज़रूर हो जाती, लेकिन आपको अच्छे से हर चीज़ को देखना है, समझना, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग फुलर के बारे में पढ़ लिया, अब हम लोगों को पढ़ना है ड्रिफ्ट के बारे में, ठीक है। तो ड्रिफ्ट का क्या क्या है, जैसा कि हम देखिए हमारा जब ड्रिल मशीन हम लोग चैप्टर पढ़ते हैं तो वहाँ पर एक ड्रिफ्ट यूज आता है, ड्रिल चैप्टर पढ़ते हैं तो उसमें क्या होता है, ड्रिल मशीन के मेन स्पिंडल से हम ड्रिल को निकालने के लिए हम ड्रिफ्ट का प्रयोग करते हैं। लेकिन फोर्जिंग शॉप में इसका काम अलग है। इसका काम ये है कि इसकी आकृति टेपर होती, लेकिन हम इसका यूज मतलब थ्योरी पढ़ने से पहले इसका हम लोग फिगर देख लेते हैं। तो ये हमारी ड्रिफ्ट होती है, ये हमारा कौन सा, ये हम इसे हम ड्रिफ्ट बोलते हैं, और इसका यूज हम किस प्रकार से करते हैं इसको हम समझेंगे, ठीक है। तो ये हमारी ड्रिफ्ट है, ठीक है। अगर हमें कोई सीट है, मोटी सीट है, उस पर हमें होल करना है तो उस पर हम होल कर सकते हैं ड्रिफ्ट के माध्यम से, ठीक है। ये हमारी ड्रिफ्ट है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ड्रिफ्ट लिखा हुआ। और कोई सीट है और उस सीट पे हमने क्या किया है, हमने पंच किया है। देखिए यहाँ पर पंच का मतलब यहाँ पर फोर्जिंग शॉप में मतलब ये ना समझिएगा कि पंचिंग कर रहे हैं। फोर्जिंग शॉप में पंच का मतलब होता है कि अलग अलग हमें साइज में होल करना है। तो हम ड्रिफ्ट से होल नहीं करते, हमने ये जो होल किया हुआ, हमने एक पहले पंच से होल करते हैं, जो अलग अलग साइज का पंच आता है, जो भी हम आगे पढ़ेंगे। तो अलग अलग साइज का हमने पंच किया, जैसे मान लो हमने बीस एम एम का डाया हमने एक होल किया पंच के माध्यम से, और उस होल को बड़ा करना है या शेप देना है तो वहाँ पर हम ड्रिफ्ट का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो होल को बड़ा करते हैं हम किससे, ड्रिफ्ट का प्रयोग करते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया ना। तो ड्रिफ्ट से हम होल नहीं बनाते हैं, हम क्या करते हैं, होल को बड़ा करते हैं। ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। तो ड्रिफ्ट हमने क्लियर कर लिया, अब ड्रिफ्ट की हम यहाँ पे थ्योरी देख लेते हैं, ठीक है। तो ड्रिफ्ट के बारे में हम लोग यहाँ पे थ्योरी देख लेते हैं। इसकी आकृति टेपर होती है, जो सेंटर से दोनों तरफ दोनों तरफ टेपर होती है। दोनों तरफ का मतलब क्या है, यहाँ पर ये सेंटर है और यहाँ पे दोनों तरफ यहाँ पे क्या होता है, टेपर होता है, ठीक है। क्लियर हो गया ना। तो आगे पढ़ लेते हैं। इसका प्रयोग सुराख या सुराख का व्यास बड़ा करने व गोल शक्ल बनाने के लिए किया। तो इससे हम ड्रिफ्ट से क्या करते हैं, होल को हम बड़ा करते हैं, डायमीटर को बड़ा करते हैं व गोल शक्ल में बनाते हैं। इसे हम होल नहीं करते हैं, हम क्या करते हैं, होल को बड़ा करते हैं, ठीक है, क्लियर। अब जैसा कि हमने बताया था पंच, पंच के माध्यम से क्या करते हैं, हम होल करते हैं ना सीट मेटल में, फोर्जिंग शॉप में। तो इसका प्रयोग ठंडी या गर्म धातु में अलग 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 साइज और शक्ल के सुराख। अभी हमने पीछे जब हम आपको कुछ पढ़ा रहे थे तो हमने सीट वर्ड लिया होगा लिया होगा। देखिए वो सीट वहाँ पर नहीं होगा, जैसे कोई हमारा गर्म जॉब है उसकी आकृति बदलना है वहाँ पर, ठीक है। तो फोर्जिंग शॉप में कोई भी सीट मेटल का अगर हम वर्ड अभी पीछे शायद लिए हैं तो वहाँ पर जैसे हमने आपको नेकिंग बता रहे थे कि हमने एक सीट लिया, वहाँ पर सीट नहीं होती, कोई हमारी गर्म जॉब है उसकी लंबाई बढ़ाने, क्योंकि यहाँ पर जो भी हम काम करेंगे वो सब हमारे क्या होंगे, गर्म मेटल होंगे, उन गर्म मेटल होंगे, फिर उस पर हम हैमरिंग करके उनकी लंबाई बढ़ाएंगे, अलग अलग फोर्जिंग टूल यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सीट का वर्ड हम अगर कहीं पर यूज़ किए तो उसके लिए माफ़ी चाहेंगे, ठीक है। तो पंच का हम यहाँ पर क्या यूज करेंगे, इसका प्रयोग ठंडी या गर्म धातु में अलग अलग साइज और शक्ल के सुराख बनाने के लिए करते हैं। मतलब कोई हमारी मेटल है और उसको हमने यहाँ पर रखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे हमने रख दिया है और उस पर हमें वो ठंडी भी हो सकती गर्म भी हो सकती। गर्म के यानी मतलब कोई हमने मेटल गर्म किया उसको हमने ठंडा करके यहाँ पर रख के उसमें होल कर रहे हैं, या फिर गर्म है हमारा मेटल गर्म भी उसमें भी यूज कर सकते हैं। तो इसका काम क्या होता है, अलग अलग साइज का वह शक्ल व सुराख बनाना होता है। गर्म धातु में इनसे सुराख करने से धातु बर्बाद नहीं होती, मतलब जिस साइज का हमारा पंच होता है उसी साइज का हमारा होल बन जाता है, ठीक है। कैसे बनता है वो भी हम लोग देखेंगे। और ये और जॉब भी कमज़ोर नहीं होती। तो पंच हम कहाँ पर, ये हमारा पंच होता है, इसे हम पंच बोलते हैं। ये हमारे अलग अलग साइज में पंच आते हैं, तो जिस साइज का हमें होल बनाना उस साइज का हम पंच ले लेंगे और फिर हम उसमें आ, उसमें हम स्ट्राइक करेंगे और हमारा होल हमारा बन जाएगा, ठीक है। तो ये पंच आपको क्लियर हो गया ना। फोर्जिंग शॉप में हम पंच का प्रयोग क्या करते हैं, हम होल बनाने के लिए करते हैं। अगर होल को बड़ा करना है तो ड्रिफ्ट का प्रयोग करते हैं। क्लियर हो गया। गाउज क्या होता है, नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे गेज, इसे यहाँ पर फोर्जिंग शॉप में इसे गेज नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे यहाँ पर गाउज पढ़ेंगे। गाउज क्या होता है, यह भी एक प्रकार का हॉट सेट है। यह भी प्रकार का हॉट सेट का मतलब क्या है, यह भी एक प्रकार का हमारा चीजल होता है, लेकिन इसका कटिंग एज क्या होता है हमारा सीधा ना होकर क्या होता है यहाँ पे, इसका कटिंग ये सीधा ना होकर गुलाई में होता है, ठीक है। तो इसका प्रयोग कहाँ करते हैं, इससे हम गाउज से भी हम इससे हम गर्म धातु को काटते हैं गाउज से, ठीक है। अंतर सिर्फ इतना है कि इसका कटिंग एज सीधा ना होकर गुलाई में होता है, जैसे हमने बताया। इसका प्रयोग टेढ़ी मेढ़ी व गोलाकार आकार में धातु को काटने के लिए प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो अगर उस जैसा उसका कटिंग एज है तो वैसा ही उसका काम करेगा। तो गाउज हमारा किस प्रकार का होता है ये भी हम देखेंगे। ये हमारा गाउज है, अगर आप देख पा रहे हो तो इसमें कटिंग एज क्या है, इसमें कर्व में है, रेडियस में इसका कटिंग जो होता है। तो ये भी यहाँ पर कटिंग एज हमारा क्या होता है, सीधे नहीं, स्ट्रेट नहीं होता, एक कर्व में होता है, एक गोलाई में होता है। तो इसका कटिंग एज सीधा ना होकर कैसा होता है, गोलाई गोलाई में होता है। इसलिए इसका प्रयोग हम कहाँ पर करते हैं, कोई हमारी गोलाकार सीट है, गोलाकार हमारा गर्म मेटल है, ठंडा मेटल, उसको काटने के लिए यहाँ पर प्रयोग करेंगे, ठीक है, या टेढ़ी मेढ़ी कोई मेटल है। अब यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट है हार्डाई के बारे में प्रयोग करेंगे। हार्डाई के बारे में बात करते हैं। देखिए जब हम सीट मेटल में हम लोग पढ़े थे, सीट मेटल में हमने क्या पढ़ा था, एनविल की जगह पर वहाँ पर हम किसका यूज करते हैं, हम स्टेक का प्रयोग करते हैं। और स्टेक के बारे में हमने कहीं हमने पढ़ा था, half moon stake, hatchet stake, crossing iron, horse stock. तो जैसे कि सीट मेटल हमने चैप्टर ख़त्म कर दिया, तो उसका जो कोई भी आपके पास कई सारी बुक होगी, जो भी आपके पास बुक है, उन चैप्टर उसमें एक एमसीक्यू दिए होंगे, तो उन एमसीक्यू को आप बीच-बीच में देखते रहा करो या फिर लगाया करो, जिससे कि जो पिछली क्लास हो गई वो आप भूलोगे नहीं, है ना। रिवीजन आपको करते रहना, नहीं जो आपने पढ़ा है वो आपकी मेहनत खराब हो जाएगी। थ्योरी ऐसी चीज़ है, आप रिवीजन नहीं करोगे तो आप भूल जाओगे, ठीक है। तो जो भी चैप्टर हम पढ़ाते जाएँ उनको एक बार एमसीक्यू उसकी देखते रहना, ठीक है। तो हार्डाई के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे, गाउज के बारे में हमने पढ़ लिया। हाँ, गाउज क्या होता है, इसका मतलब जैसे हम चीजल, हॉट चीजल का प्रयोग करते हैं सीधी कटिंग करने के लिए, तो उसी प्रकार का हमारी कोई गोलाई में सीट है या टेढ़ी मेढ़ी सीट है तो वहाँ पर हम काटने के लिए हम गाउज का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो क्लियर हो गया ना। ये गाउज हमारा किस मेटल का बना होता है, किस हमारी हाई कार्बन स्टील का बना होता है, ठीक है। हार्डाई हमारा क्या होता है, इसे एनविल कटर भी कहते हैं। जैसे हमारी चीजल होती है लगभग ये भी हमारा उसी, उसी का, उसी जैसे इसका भी काम होता है। तो ए, हम हार्डाई का यहाँ पर फिगर देख लेते हैं, जिसे हम एनविल कटर भी बोलते हैं। ये हमारा हार्डी या एनविल कटर होता है। इसकी जो सैंक होती है ये हम जो हार्डाई होल में फिट करते हैं। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि हम एनविल कटर की सैंक को हम एनविल के किस भाग में फिट करते हैं, तो ये हमारी सैंक होती है, ये हमारा कटिंग एज है, और इसको हम कहाँ पर फिट करेंगे, ये जो हमारा हार्डाई होल है, जो होल होता है जिसे हम स्क्वायर होल बोलते हैं, और ये कौन सा होल है, ये हमारा पंचिंग होल बोलते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं, पंचिंग होल बोलते हैं, और प्रिचेल होल भी बोलते हैं। और इन एनविल के भाग के बारे में ये कल की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे, सब इसका यूज कहाँ पर करते हैं, इसका यूज कहाँ पर करते हैं, वो सब के बारे में। आज हम केवल टूल के बारे में पढ़ रहे हैं ना। तो एनविल के बाद हमने किसके बारे में पढ़ा अभी, एनविल कटर के बारे में फिगर देखा और कहाँ पर उसको फिट करते हैं, इसे हार्ड आई होल में फिट करते हैं, है ना। हार्ड एनविल कटर के किस भाग को हम फिट करते हैं, एनविल कटर के हम सैंक वाले भाग को हम हार्ड आई होल में फिट करते हैं। इसकी सैंक को जो हमने अभी बताया, इसकी सैंक को एनविल के हार्ड आई होल में फिट करते हैं। क्लियर हो गया ना, ठीक है। सैंक को हम कहाँ पर फिट करते हैं, हम एनविल के हार्ड आई होल में फिट करते हैं, ठीक है। चलिए, इसके ऊपर गर्म मेटल को रखकर हैमर से चोट लगाकर काटा जाता है। इसका मतलब क्या है, हमने जो हमारा एनविल कटर है हमने इसको इस पे फिट कर दिया, किस पर, इस हार्ड आई होल में फिट कर दिया। और फिट करने के बाद हमने क्या किया, उसके उसके ऊपर हमने गरम जॉब को रख दिया। तो कहाँ पर हम रखेंगे, ये जो हमारा इसके ऊपर हमने गरम जॉब को रख दिया, जो हमारी आ, मेटल है जो हॉट है उसके ऊपर हमने रख दिया। और ठीक है। उसको रखने के बाद हम उसके ऊपर क्या करेंगे, हैमरिंग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए पढ़ेंगे, इसके ऊपर गर्म मेटल को रखकर हैमर से हम चोट लगाते हैं, ठीक है। तो उसके ऊपर हम रख के हम, तो यहाँ पे समझना ये ज़रूरी है कि हम किसका यूज कहाँ पर करते हैं, कैसे करते हैं, उसका फिगर कैसा होता है। कुछ आप महीनों बाद आप भूल जाओगे कि फोर्जिंग में पंच का काम क्या होता है, क्योंकि हम लोग सामान्यतः ही पढ़ते हैं कि पंच का काम होता है पंचिंग करना है ना, मार्किंग करना, मतलब कि जैसे हम हम लोग प्रयोग करते हैं सेंटर पंच का ड्रिल के पॉइंट को स्थान देने के लिए। तो यहाँ पर फोर्जिंग में पंच हमारा अलग इसका काम होता है, हो, होल बनाना हो जाता है, <coughs> शक्ल बनाने में होता है ना। <coughs> वन सेकेंड, अब हम पढ़ेंगे स्वेज के बारे में। स्वेज हमारा क्या होता है, ये हमारा आज के इस लेक्चर का लास्ट पॉइंट है। इसके बाद हम लोग कुछ क्वेश्चन आपसे पूछेंगे, वो आपको कमेंट करके बताना होगा। स्वेज क्या होता है, यह हाई कार्बन स्टील का बना होता है, ठीक है। हमारा स्वेज क्या होता है उसका फिगर हम देख लेते हैं। ये हमारा बॉटम स्वेज है, ये हमारा टॉप स्वेज। इसी की हम बात अब करेंगे, इसको हम पढ़ेंगे, इसकी थ्योरी पढ़ेंगे कैसे इसका यूज करते हैं। तो ये हमारा बॉटम स्वेज है, इसमें एक हमारी सैंक होती है जिसको हम इसको भी हम एनविल की जो हमारा जो हमारा हार्ड आई होल है वहाँ पर हम फिट करेंगे, ठीक है। चलिए आगे हम इसको पढ़ते हैं स्वेज के बारे में। ये हाई कार्बन स्टील का बना होता है तथा फुलर की भांति ये भी हमारा, जैसे फुलर हमारे जोड़े में पाए जाते हैं उसी प्रकार से हमारा स्वेज भी जोड़े में पाया जाता है, जिसमें टॉप सेज बॉटम सेज होते हैं ना, जैसे हमने अभी फिगर दिखाया। बॉटम स्वेज को एनविल के हार्डाई होल में फिट करते हैं, क्योंकि बॉटम स्वेज में हमारा क्या होता है, हमारा एनविल होता है, ठीक है। ये हमारा क्या है, बॉटम सेज में क्या होता है, हमारा सैंक होता है जिसे हम एनविल के हार्ड आई होल में फिट करते हैं। बाकी हार्ड आई होल तो आपको क्लियर हो गया कि एनविल में हमारा हार्ड आई होल कहाँ पर होता है, ये वाला हार्ड आई होल है, ठीक है, क्लियर होना चाहिए, ठीक है। फिर इसके बाद आगे हम क्या करते हैं, हम बॉटम सेज के बॉटम सेज में जो हमारी सैंक होती है उसको हम एनविल के हार्ड आई होल में फिट करते हैं और इसके ऊपर गर्म राड को रखकर टॉप सेज ऊपर से रखकर है हैमर द्वारा चोट लगाकर रॉड को गोल आकृति में बनाते हैं। इनसे वर्गाकार षष्ठभुजाकार आकृति कैसे बनाते हैं, देखिए हमने इसको हमने एनविल में रख दिया, ठीक है। और इसके बाद हमने कोई आ, आ, हमारा बेलनाकार जॉब है और उसको शेप देना, अभी मतलब सही प्रॉपर से वो गुलाई में नहीं है, तो उसको हमने इसके ऊपर रख दिया। गरम मेटल को शेप देना है हमें, कोई हमारा मतलब कि स्क्वायर शेप में या किसी प्रकार का भी वो मेटल किसी भी शेप में है, उसे बस हम कैसा शेप देना है, हमें गुलाई में देना है शेप। तो हम क्या करें, उस गरम मेटल को यहाँ पर रख देंगे और टॉप स्विच को इसके ऊपर रख देंगे। फिर इसके ऊपर हम हैमरिंग करेंगे। कैसे, हम फिगर के माध्यम से समझेंगे कि हमें भाई समझ में नहीं आया, चलिए हम फिगर के माध्यम से हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो ये हमारा देखिए, आप आपको फिगर दिखाते हैं।
ये फिगर देखिए, तो ये हमारा क्या है, ये हमारा आ, हमारा बॉटम स्वेज है, ठीक है। ये हमारा कौन सा बॉटम सेज है। बॉटम सेज में जो हमारी सैंक होती है वो हमारी एनविल के हार्ड डाई होल में फिट है। यहाँ पर एक होल है वो आपको नहीं दिख रहा है, यहाँ पे उस होल में इसकी सैंक अंदर चली गई है। ऊपर जो है ये बॉटम स्वेज का ऊपर वाला सिरा दिखा है जिसमें हमारा गुलाई में भाग दिख रहा हुआ। ये हमारा जो आप देख पा रहे हैं इसे हम क्या बोलते हैं, टॉप स्वेज बोलते हैं ना। यहाँ पर देखिए लिखा टॉप एंड बॉटम स्वेज। तो ये हमारा टॉप जो ऊपर होगा उसे हम टॉप बोलेंगे, जो नीचे होगा उसे बॉटम बोलेंगे। तो ये हमारा बॉटम स्विच है। तो इस यहाँ पर हम कोई बेलनाकार यहाँ पे जॉब रख देते हैं, ठीक है। बेलनाकार जॉब हमने या या उसको सही प्रॉपर से हमें शेप देना, यहाँ पर हमने रख दिया और उसको यहाँ पर इसके नीचे रख देंगे, ठीक है। और फिर इसके ऊपर हम हैमरिंग करेंगे तो एक प्रॉपर शेप में आ जाएगा, ठीक है। क्लियर हो गया ना किस प्रकार से हम इसका यूज करते हैं। तो ये हमने आपको, क्योंकि जो बुक की पिक है, जो बुक की इमेज है, वहाँ पर थोड़ा सा आपको इमेज सही से प्रॉपर ना समझ में आया, लेकिन यहाँ पे हमने प्रॉपर कैसे यूज करते हैं वो भी हमने आपको दिखा दिया, ठीक है। तो जो फोर्जिंग शॉप में जो हम टूल यूज करते हैं, कुछ टूल रह गए वो भी हमने इस क्लास में आप लोग बताएंगे, जो भी टूल रह गए हैं, ठीक है। और अब हम कुछ एमसीक्यू कर लेते हैं, ठीक है। क्लास को ज़्यादा लंबी नहीं करते, फिर आप बोरिंग, आपको बोर होने लगता है, ठीक है। चलिए अब आपको क्वेश्चन जो है अच्छे से देखना है, उसके कमेंट करके बताना है क्या उसके राइट आंसर है। कल हमारा Live Test हुआ था और ये हमारा डेली Live Test होता है और हमारा वीक में हमारे फाइव डेज टेस्ट होते हैं। अगर आपका फ्राइडे एंड सैटरडे को Live Test क्लोज क्लोज रहता है, इसके अलावा आपका डेली Live Test होता है। नाइट में ग्यारह पी एम से स्टार्ट होता है और मॉर्निंग में ग्यारह ए एम के बाद में आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाता है। तो उसी के कुछ क्वेश्चन यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं और जो हमारा चैप्टर चल रहा है उसी का हम लाइव Live Test लेते हैं। तो जो बच्चे इसको Live Test को परचेज कर रखा है ताकि उनका और इससे फ़ायदा हो सके। तो अलग अलग साइज और शक्ल के सुराग बनाने के लिए हम किस टूल का प्रयोग करते हैं, तो ये हम आपको हमने थ्योरी पढ़ा दिया, अब आपको कमेंट करके आंसर बताना है, ठीक है। तो अलग अलग साइज और शक्ल के सुराग बनाने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, हमने यहाँ पर वर्ड क्या है, सुराग बनाना है, होल बनाना है, ठीक है। तो which tool is used make different size and shape, different size का हमें होल बनाना है तो हम पंच का प्रयोग करेंगे। राइट आंसर क्या होगा, बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक, क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, फोर्ज के किस भाग की आकृति पिरामिड के आकार की होती है, मतलब कि हमारे फोर्ज की वह कौन सा भाग है जिसकी आकृति कैसी होती है, पिरामिड की तरह होती है, ठीक है। तो बताना है, ऑप्शन है हर्थ, टूयर, हेड, चिमनी, ये चार ऑप्शन है। तो फोर्ज के किस भाग की आकृति पिरामिड की तरह होती है, हुड की आकृति होती है, हुड की तो हुड की जो आकृति होती है जहाँ पर हमारा फोर्ज का धुआं इकट्ठा होता है उसे हम क्या बोलते हैं, हुड बोलते हैं। और हुड को ही हम हेड बोलते हैं, ठीक है। तो हुड को ही क्या बोलते हैं, हेड होते हैं बोलते हैं। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एयर वाल्व का दूसरा नाम क्या है? Check valve, blower, regulating valve, none of this. Air valve का दूसरा नाम क्या है? रेगुलेटिंग वाल्व। इसका काम क्या होता है, जो हमारी ब्लोअर से हवा निकल रही उसको कंट्रोल करने के लिए हम रेगुलेटिंग वाल्व का प्रयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, फोर्ज के किस भाग से एकत्रित धुआं बाहर निकलता है? तो फोर्ज का कौन सा भाग है जिसमें से हमारा एकत्रित धुआं बाहर निकलता है, किसके माध्यम से निकलता है? क्या हर्थ से निकलता है, क्या टूयर्स से, क्या हेड से, क्या चिमनी से? किससे निकलता है? चिमनी से निकलता है। जो भी एकत्रित धुआं होता है वो हमारा चिमनी से निकलता है। एकत्रित कहाँ पर होता है? हर्थ में होता है, ठीक है, सॉरी हेड में होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, हुड बोलते हैं, ठीक है। Next question, question number five, furnace में हवा को कम या अधिक करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? तो फर्नेस में कम या हवा को कंट्रोल करने के लिए हम रेगुलेटिंग वाल्व का प्रयोग करते हैं। सी ऑप्शन राइट आंसर है। सुराख का व्यास बड़ा करने व गोल शक्ल बनाने के लिए हम किस टूल का प्रयोग करते हैं? तो सुराख का व्यास हमें क्या करना है, बड़ा बनाना है या हमें गोल शक्ल में बनाना है, तो वहाँ पर हम क्या प्रयोग करेंगे? जैसे हमने इंग्लिश में भी पढ़ देते हैं, which tool use to increase the diameter, जो हमें डायमीटर को बढ़ाना है, किसका, होल का डायमीटर बढ़ाना, एंड मेक सर्कुलर, मतलब कि हमें गोल में आ, गोल शक्ल भी देना। तो राइट आंसर क्या होगा, ड्रिफ्ट होगा। ड्रिफ्ट से हम सुराख का व्यास बढ़ा करते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन है, जहां पर कोयला स्टोर करते हैं उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन है quenching tank, tuyeres, coal tank, chimney. तो जहां पर हम आ, कोयला को स्टोर करते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा राइट आंसर? कोल टैंक बोलते हैं। उसे क्या बोलते हैं, कोल टैंक। क्वेंचिंग टैंक जहाँ पर हम जो हमारे जो टूल हैं, फोर्जिंग टूल हैं या कोई भी टूल है जिसे हमें ठंडा करना है तो वहाँ पर हम क्वेंचिंग टैंक में डुबो देंगे, या फिर हमें हार्ड टेम्परिंग करने के लिए भी हम क्वेंचिंग टैंक का प्रयोग करते हैं, ठीक है। बाकी आप सारे ऑप्शन आपको क्लियर ही है, है ना। किस टूल को एनविल कटर कहते हैं? तो किस टूल को एनविल कटर कहते हैं भाई, ऑप्शन देखिए, ड्रिफ्ट, पंच, गाउज, हार्डाई। यहाँ पर आप गेज ना पड़ेगा क्या है यहाँ पे हमारा गाउज है, क्योंकि हमारा फोर्जिंग चैप्टर से रिलेटेड है ना। तो हमारे किस टूल को एनविल कटर कहते हैं, हम हार्डाई को बोलते हैं। हार्डाई को ही हम एनविल कटर बोलते हैं। और एनविल कटर का प्रयोग क्या होता है, एनविल कटर प्रयोग जैसे हम लोग ची, हॉट हॉट चीजल का प्रयोग करते हैं उसी प्रकार से हम एनविल कटर का भी प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो इस जैसे हमने बताया था एनविल कटर में हमारी एक सैंक होती है जिसे हम एनविल के हार्ड आई होल में फिट करते हैं और उसके ऊपर फिर हम क्या करते हैं, हम हम गर्म मेटल को रख देते हैं या किसी भी प्रकार का जिसकी हमें आकृति बदलनी, जिसकी हमें जिसके ऊपर चोट लगानी उसको हमने रख देंगे और ऊपर से हम हैमर की चोट लगाएंगे। तो ये सब आपको क्लियर ही है क्योंकि हमने आपको थ्योरी क्लियर करा दी है। फोर्ज का कौन सा भाग धुएँ को एकत्रित करता है? तो फोर्ज का कौन सा भाग है जिसमें हमारा धुआं एकत्रित होता है, एकत्रित करता है वो हमारा हुड या हेड होता है जिसमें हमारा धुआं इकट्ठा होता है। निकलता कहाँ से? चिमनी के माध्यम से निकलता।
निम्न में गाउज क्या है? एक प्रकार का हॉट सेट है, एक प्रकार का कोल्ड सेट है, एक यह एक प्रकार का पंच है। तो गाउज क्या है? एक प्रकार का हमारा हॉट सेट है, मतलब कि जैसा हमारा हॉट चीजल होता है वैसे ही हमारा गाउज भी होता है, लेकिन इसका कटिंग एज जो होता है उसका शेप अलग होता है। गाउज का शेप कैसा होता है? इसका गोलाई में शेप होता है, एक रेडियस में होता है। लेकिन हॉट सेट का जो कटिंग एज होता है वो एक स्ट्रेट होता है, जिसका प्रयोग हम स्ट्रेट जैसे मतलब कि सामान्य तौर पर इसका प्रयोग करते हैं। लेकिन हमारी कोई टेढ़ी मेढ़ी मेटल है, कोई टेढ़ी मेढ़ी गर्म सीट है उसको काटना है, टेढ़ी मेढ़ी आकार का जॉब है उसको काटना है, वहाँ पर हम गाउज का प्रयोग करेंगे। या हमें गोलाई में किसी मेटल को काटना है तो वहाँ पर हम इसका प्रयोग करेंगे, ठीक है। गोलाकार में कोई गोला आकार की कोई धातु है उसको काटने के लिए यहाँ पर हम गाउज का प्रयोग करते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया ना। तो हमने थ्योरी भी आपकी क्लियर करा दिया, उसके साथ में एमसीक्यू भी क्लियर करा दिए, तो अब आपका कोई भी डाउट नहीं बचता इस क्लास से, है ना। अभी जो भी थ्योरी में जो भी फोर्जिंग चैप्टर सभी रह गए वो सारा कुछ अभी आपको पढ़ाया जाएगा धीरे धीरे। आपका कल की जो क्लास होगी वो एनुअल एनुअल के बारे में पढ़ाया जाएगा, एनुअल के पार्ट के बारे में पढ़ाया जाएगा, किसको कहाँ पर कैसे यूज करते हैं। इसके बाद हम लोग जो हमारी टोंग्स आती है, जिसका हम कैसे विभिन्न प्रकार की टोंग होती है, संडासी जिसे बोलते हैं, उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। फिर हम इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे, अभी काफ़ी कुछ बचा हुआ। फिर हम लोग फोर्जिंग में जो हम लोग हैमर यूज करते हैं, स्लेज हैमर, सेट हैमर, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। फिर हम फोर्जिंग टेम्परेचर के बारे में पढ़ेंगे, किस स्टील के लिए कितना टेम्परेचर होता है। फोर्जिंग हम कलर भी पढ़ेंगे, कलर भी एग्जाम में पूछा जाता है कि किस आ, हमारी जो हमारी जो अगर हमारी रेड कलर की उसका फोर्जिंग कलर है तो उसमें उसका टेम्परेचर कितना होगा। तो ये अब आपको याद रखना है। स्टील के फोर्जिंग करते समय जो उसका टेम्परेचर होता है वो सब आपको याद रखना है, ठीक है। तो वो हम आगे आपको पढ़ाएंगे। अभी इम्पोर्टेंट आपकी आगे जो क्लास आएगी उसमें हम आपको ड्राइंग डाउन और अपसेटिंग, है ना, अभी बहुत कुछ है आपको पढ़ने के लिए। तो आपको डेली क्लास देखना है, बस आप क्लास दो देखोगे, वीडियो को शेयर करोगे, लाइक करोगे तो डेली क्लास आपके लिए आएगी। अगर आप आ, खुद आप आ, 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 अगर आलस बन जाओगे, जैसे होता नहीं कि अगर जो ड्राइवर के बगल में बैठा होता है अगर उसको नींद आने लगे तो ड्राइवर को भी नींद आने लगती, तो हमें भी नींद आने लगती जब आप फीडबैक नहीं देते हैं, आप बताते नहीं कि आपको वीडियो कैसा लगा, आपको समझ में आया है कि नहीं आया है। तो ये सब चीज़ें बताया करो और वीडियो को शेयर करो, जिससे कि कम से कम 400 प्लस व्यू अगर आता रहेगा डेली तो हम डेली कंटिन्यू क्लास लाते रहेंगे। अगर नहीं आए तो फिर हमको गैप करना पड़ेगा, मतलब एक दिन के एक दिन के गैप में फिर हम क्लास लाएंगे, क्योंकि है ना फिर हमें भी अच्छा नहीं लगता, लोग देख नहीं रहे फिर भी। लेकिन होता क्या है कि फ्री में हर चीज़ हम जो चीज़ हम आपको पढ़ाएं ना आज की इस वीडियो में, ऐसे ही पेड कोर्स में ही पढ़ाया जाता है। ऐसा नहीं वहाँ पर कोई आकाश से बिल्कुल पाताल से बिल्कुल बहुत मतलब कि ऐसा नहीं कि बहुत कुछ समझ पा रहे हैं ना, इसी प्रकार से ही पढ़ाया जाता है। हो सकता है आपको वहाँ से थोड़ा बेटर मिल जाए, लेकिन देखिए फिर भी हम अपनी तरफ से कोशिश करते हैं आपको हर चीज़ समझ में आ जाए। कभी भी तुलना नहीं करनी चाहिए, लेकिन होता क्या है कि जो चीज़ फ्री में मिलती है उसके लोग वैल्यू नहीं समझते। जो हमने कल कम्युनिटी पोस्ट किया था, खैर उसमें से कुछ लोगों ने सपोर्ट भी किया कि नहीं आप वीडियो बनाइए वीडियो, तो हम बना रहे बनाते रहेंगे, बीच में बंद नहीं होगा, लेकिन आपका सपोर्ट की ज़रूरत है ना, तो सपोर्ट करते रहिए। बहुत अच्छे से हर एक पॉइंट को हम क्लियर करते रहेंगे इमेज के माध्यम से। हाँ, क्लास में जो त्रुटियाँ होती नहीं होती उसके बारे में हमें बताइए, आप फीडबैक दीजिए कमेंट करके, है ना। आप आप बारीकी से आप वीडियो को देखते हो तो आप हर चीज़ समझ सकते हो। और कहीं कहीं कोई चीज़ हम बार बार रिपीट करते हैं उसका मतलब ये होता है कुछ बच्चों को कम धीमे समझ में आता है, किसी को जल्दी समझ में आता है। तो जो जिसको जल्दी समझ में आता है वो भी थोड़ा सा सपोर्ट बनाए रखे। फिर वो अगर मान लो ये सारी चीज़ें उसको क्लियर है तो वो फिर क्या करे, एक आपको यूट्यूब में ऑप्शन दिया जाता है कि स्पीड बढ़ाने के लिए आप दोगुनी स्पीड में देख लीजिए, जिससे आपको लगता है कि क्लास धीमी है तो आप स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं। जो बच्चे पहले से चैप्टर को पढ़ चुके हैं, जो बेसिक से पढ़ रहे हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा। तो हम बेसिक से हाई लेवल हर चीज़ आपको पढ़ा रहे हैं। फिर भी अगर आपको क्लास में कोई चीज़ छूटी छूटी जा रही जो हम पढ़ा चुके हैं उसमें से, तो आप कमेंट करें, बताते रहिएगा। बाकी हम कोई चीज़ छोड़ेंगे नहीं, जो इंपॉर्टेंट एग्जाम है जो पूछा जाएगा वो सब कुछ आपको हम पढ़ाएंगे, ठीक है। तो बस आप भी सपोर्ट करते रहिए, हम आपका भी सपोर्ट करते रहेंगे। क्लास आपको इसी तरह मिलती रहेगी और जो भी इंपॉर्टेंट चैप्टर, सारे चैप्टर ऐसे ही पढ़ाए जाएंगे, कोई चैप्टर छूटेगा नहीं। आशा करते हैं आप फीडबैक देने आप भूलिएगा नहीं, ठीक है। फिर <laughs> आपका नहीं तो कल कल क्लास नहीं होगी अगर आप फीडबैक नहीं देंगे, ठीक है। तो ये आपके हाथ के ऊपर है, अगर आप अच्छा सा सपोर्ट करते तो आपको हम डेली लेक्चर आपको प्रोवाइड कराएंगे इसी प्रकार से, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी इस टाइम दस बजे रहा है और हो सकता है आपको वीडियो <laughs> पता नहीं कितने बजे मिले, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा नेटवर्क की प्रॉब्लम भी आ गई है। तो नेटवर्क की वजह से यहाँ पे थोड़ा सा वीडियो बहुत लेट अप, अपलोड होता है, शायद बारह बजे अपलोड हो रात को या एक बजे। तो हम साथ में बने रहते हैं कब कितने बजे कैसा हो रहा है। तो समझ लीजिए वीडियो बनाने के बाद भी एक दो घंटा मतलब उसमें सब कुछ अभी बहुत कुछ में पड़ती है, वो हम आपको नहीं बताएंगे, फिर कभी बताएंगे, ठीक है। Bye bye, take care, good night. अपना ख्याल रखें और औरों का भी ख्याल रखना ना भूलना, ठीक है।